Hello everyone, welcome to Pinky's Rasoi.
Hello मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ Millet Upma. ये Millet Upma अपने स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है और इसे बनाने बहुत ही सरल है। और इसे बनाने के लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए, चलो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। Millet Upma बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप मिलेट लिया है और मिलेट को हम थोड़ा सा भून लेंगे। हल्का सा भूनना है आपको, ज़्यादा नहीं भूनना है। देखिए हमारा जो मिलेट है थोड़ा सा भून गया है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल देते हैं। मैंने यहाँ एक कप मिलेट लिया है और एक जन के लिए ये Millet Upma सही मात्रा से, मतलब एक कप मिलेट आप एक जन व्यक्ति के लिए आराम से बना सकते हो। अब हम इसको पानी में दस से बीस मिनट के लिए भिगो के रख देंगे और अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद हम उसको थोड़ा सा बॉईल करेंगे। आप चाहे तो आप प्रेशर कुकर में बॉईल कर सकते हो। थोड़ा सा नमक यहाँ डाल के हम बॉईल करना है। मैं यहाँ खुले में बॉईल कर रही हूँ ढक्कन डाल के। थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ही आपको। अगर आप जल्दी में हैं तो आप इसको प्रेशर कुकर में भी चार सीटें आने के लिए छोड़ दें। चार सीटें आने के बाद आपके कुकर में ये अच्छा से बन जाएगा। देखिए हमारा जो मिलेट है अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है और मैंने उसे उपमा बनाने के लिए ये सारा वेजिटेबल्स लिया है, गाजर लिया है, थोड़ा सा अदरक यहाँ लिया है और कस और हम शिमला मिर्च यहाँ लिया है, थोड़ा सा बीन को कट करके लिया है और थोड़ा सा टमाटर और थोड़ा सा ग्रीन चिली मैंने यहाँ लिया है और थोड़ा सा कड़ी पत्ता लिया है। कढ़ाई को हम गरम कर लेंगे। मैंने यहाँ मैंने यहाँ दो टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ और तेल डालने के बाद आधी चम्मच हम यहाँ राई डाल देंगे। आप चाहे तो जीरा भी डाल सकते हो, लेकिन उपमा के लिए राई का खुशबू मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं राई का यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता हम डाल देते हैं और सारे जो वेजिटेबल हम कट के रखते रखे थे उसको एक साथ हम यहाँ डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। वेजिटेबल थोड़ा सा सॉफ्ट और फ्राई होने के बाद हम मिलेट को यहाँ डालेंगे। यहाँ थोड़ा सा हम नमक डाल देते हैं स्वाद के लिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर यहाँ डाल दे, थोड़ा सा मतलब मैंने यहाँ आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा जो वेजिटेबल्स है अच्छी तरह से सॉफ्ट और मिक्स हो गया है। मैं यहाँ थोड़ा सा पानी दे के उसको थोड़े देर के लिए बॉईल कर रही हूँ। देखिए हमारा जो सारे वेजिटेबल्स है अच्छी तरह से बॉईल भी हो चुका है। अब हम यहाँ मिलेट को यहाँ डाल के फिर से हम एक साथ मिक्स कर लेंगे।
देखिए अभी ये Millet Upma हमारा जो है बन के एकदम रेडी हो चुका है। ये Millet Upma रेसिपी बहुत ही अच्छा है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है और अपने डाइट के लिए भी ये बहुत ही काम देगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं आप लोगों को ये रेसिपी Millet Upma की रेसिपी कैसे लगा।
Thanks for watching. <laughs>